नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo Education Services Private Limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ सोफ्तामो की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विषय अलग टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होने जा रहे हैं। आज का यहाँ पे हमारा जो विषय है वो रशिया की एक यूनिवर्सिटी के बारे में है, जिसका नाम हमने लास्ट ईयर तक कभी सुना नहीं था उतना ज्यादा, लेकिन इस साल वो सडनली बहुत ज्यादा ही प्रमोट हो रही है। इस यूनिवर्सिटी का नाम है Petrozavodsk State Medical University. यहाँ पे यूनिवर्सिटी किस मायने में स्टूडेंट के लिए बेटर हो सकती है या नहीं हो सकती, उसके बारे में हम लोग आज यहाँ पे विस्तृत चर्चा करेंगे। लेकिन मेरा हर बार की तरह इस बार निवेदन है आप सबसे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब जरूर से कर ले ताकि आने वाले दूसरे वीडियो के भी आपको बेनिफिट मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, बात शुरू करते हैं Petrozavodsk State Medical University के बारे में। यूनिवर्सिटी की बात करेंगे, लोकेशन की अगर वहाँ पे पहली बात करेंगे हम लोग तो पेट्रोजावोत्स्क सिटी जो है कैपिटल ऑफ करेलिया है, वहाँ पे ये यूनिवर्सिटी आया हुआ है। सिटी की बात करेंगे पेट्रोजावोत्स्क की तो करीबन एक सौ पैंतीस स्क्वायर किलोमीटर यानी कि बावन स्क्वायर मीटर के एरिया में ये फैला हुआ सिटी है। यहाँ पे अगर पॉपुलेशन की बात करेंगे तो सिटी का पॉपुलेशन दो लाख सत्तर हजार के आसपास हार्डली आप बोल सकते हो। अगर वेदर की बात की जाए यहाँ पे तो वेदर कंडीशन यहाँ पे आपको नॉर्मली रशिया जैसी ही फील होगी। माइनस ट्वेल्व डिग्री तक यहाँ पे एवरेज लोएस्ट टेम्परेचर देखा जाता है और एवरेज मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करेंगे तो करीबन इक्कीस डिग्री तक जाता है। अगर यहाँ पे हम लोग यूनिवर्सिटी के एस्टेब्लिशमेंट की बात करेंगे तो यूनिवर्सिटी का एस्टेब्लिशमेंट नाइनटीन फोर्टी को हुआ था। Course Duration की बात करेंगे तो like other universities in Russia यहाँ पे भी सिक्स ईयर का ड्यूरेशन है। लेकिन यहाँ पे खास पहलू आपको ध्यान रखना जरूरी है, रशिया के अंदर काफी सारी यूनिवर्सिटीज है जो कि बायलिंगुअल कोर्स में पढ़ाई करवाती है और कुछ यूनिवर्सिटी रशियन में भी पढ़ाती है। बहुत ही कम यूनिवर्सिटीज है जो इंग्लिश में पढ़ाती है। तो बायलिंगुअल का अगर मीनिंग आप यहाँ पे चेक करेंगे तो बायलिंगुअल काफी वेरिएंट में हो सकता है। मे बी वहाँ पे एक साल का इंग्लिश होगा और बाकी के पांच साल का रशियन हो सकता है, मे बी दो साल का इंग्लिश और बाकी के चार साल का रशियन हो सकता है, और मे बी तीन साल का इंग्लिश और चार तीन साल का रशियन भी हो सकता है। और कुछ कुछ यूनिवर्सिटी के अंदर चार साल का इंग्लिश, दो साल का रशियन भी हो सकता है। और कुछ ऐसे भी यूनिवर्सिटी जहाँ पे फर्स्ट ईयर आपको प्रिपरेटरी कोर्स यानी कि सिर्फ रशियन लैंग्वेज पढ़ाई करनी पड़ती है, उसके बाद आपका छह साल का एमबीबीएस कोर्स होता है। तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी की इसकी बात करेंगे तो Petrozavodsk State Medical University जो है अकॉर्डिंग टू the evidence हम इसको बाइलिंगुअल बोल सकते हैं और मे बी शायद मैं इसको रशियन भी बोल सकता हूँ। रीजन क्या है, यहाँ पे हम लोग पहले तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएंगे। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके अगर वहां पे आप स्टडी बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको स्पेशलिस्ट प्रोग्राम का एक ऑप्शन मिलेगा। ये ऑप्शन के ऊपर आप जाएंगे तो वहां पे आपको दो लिंक देखने को मिलेंगी। फर्स्ट लिंक जो है general medicine in Russian and second link है जनरल मेडिसिन इन इंग्लिश की। यहाँ पे ये दोनों लिंक के देख के थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है। रीजन क्या है, यूनिवर्सिटी के अंदर अगर आप एडमिशन पोर्टल पे जाएंगे वहां पे अगर उसका जनरल ब्रोशर देखेंगे तो वहां पे जनरल मेडिसिन को उन्होंने रशियन में मेंशन किया हुआ है। इससे अलावा दूसरी बात, अगर नीचे जाएंगे आप तो नीचे जो पेज दिया हुआ है, जो एडिशनली एक लिंक दी गई है रशियन गवर्नमेंट, वहां पे भी अगर आप जाके चेक करते हो और वहां पे आप क्लिक करते हो Petrozavodsk State Medical University के ऊपर और उसके कोर्सेज को आप चेक करोगे तो वहां पे जनरल मेडिसिन को मेंशन किया गया है इन the Russian language. उसके अलावा आप डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट पे जाके चेक करेंगे, वहां पे अगर रशियन कंट्री रशिया कंट्री को सिलेक्ट करेंगे, रशिया कंट्री को सिलेक्ट करने के बाद आप अगर वहां पे Petrozavodsk State Medical University को सिलेक्ट करेंगे और वहां पे लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन आप चेक करेंगे तो वहां पे रशियन बताया हुआ है। ये सब पहलू को देखते हुए हमको जो डाउट हुआ था, हमने University में मेल किया। करीबन एक वीक तक हमने कॉन्स्टेंटली मेल किया। उसके बाद जब हमको वहां से कोई भी रिवर्ट नहीं आया तो हमने वहां पे इंडियन एम्बेसी को and Russian higher education ministry को मेल के अंदर इन्वॉल्व किया और इन्वॉल्व करने के बाद हमको वहां से रिप्लाई आया। रिप्लाई किसका आया तो वहां के इंटरनेशनल डिपार्टमेंट के वाइस डायरेक्टर का। हम शुक्रगुजार हैं इस मैडम के जिन्होंने हमको यहाँ पे प्रॉपरली इंफॉर्मेशन देने के लिए प्रयत्न किया था। मैडम का नाम है घोष देवा मरियाना। अगर यहाँ पे जो मेल हमको उन्होंने किया हुआ है उस मेल के अकॉर्डिंग मैं वर्ड टू वर्ड अगर यहाँ पे डिस्कस करता हूँ तो यहाँ पे जो मैडम ने मेंशन किया हुआ है, Petrozavodsk State University is planning to teach general medicine course in which medium of instruction is a bilingual. Bracket में उन्होंने लिखा हुआ है इंग्लिश प्लस रशियन। उसके बाद उन्होंने क्या लिखा है, naturally we also teach general medicine program fully in Russian. इससे आपको एक चीज क्लियर पता चल जाती है कि यो ये जो University है, ये University आज तक जो भी टीचिंग प्रोवाइड कर रही थी it was completely in the Russian language और इस साल से प्लानिंग किया जा रहा है बाइलिंगुअल के लिए, ना कि इंग्लिश मीडियम कोर्स के लिए। लेकिन स्टूडेंट को मिसगाइड किया जा रहा है मार्केट के अंदर इंग्लिश मीडियम कोर्स के नाम। उनका जो दूसरा रिप्लाई था, जो दूसरा आंसर था, उसके अंदर उन्होंने मेंशन किया था according to Russian legalization law on education, university has the right to choose the medium of instruction, which means that we do not have to get a special license to teach in English medium course. लेकिन यहाँ पे अगर मैं इंडियन एम्बेसी की वेबसाइट पे जाता हूँ तो वहां पे जो अपनी एम्बेसी ने जो मेंशन किया हुआ है, अगर इस आर्टिकल को मैं पढ़ूंगा तो there is a publicity in India about English medium course in medium studies in the Russian Federation. There is not a correct medium of education in Russian institute is mostly the local language. A special license is required by institute to teach in English. अभी यहाँ पे एम्बेसी कुछ और बोल रही है, University कुछ और बोल रही है, तो यहाँ पे एक बड़ा कंफ्यूजन और क्रिएट हो रहा है और उसके बारे में ऑलरेडी हमने एम्बेसी में उसके लिए भी मेल डाला हुआ है। जो भी इंफॉर्मेशन आएगी एम्बेसी की ओर से, University की ओर से, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वो हम आपके सामने इन फ्यूचर रिलीज करेंगे। दूसरा, यहाँ पे University को फ्लैगशिप यूनिवर्सिटी बोल के प्रमोट किया जाता है। यहाँ पे अगर फ्लैगशिप कीवर्ड को आप सर्च करेंगे तो उसका कोई भी बाइफर्गेशन नहीं है किसी भी वेबसाइट के ऊपर।
अकॉर्डिंग टू the flagship, अगर आप University की वेबसाइट पे जाएंगे और वहां पे आप चेक करेंगे तो वहां पे क्या मेंशन किया हुआ है इन लोगों ने, Petrozavodsk State University is the flagship university of the Republic of Karelia. तो यहाँ पे University ने भी ऐसा कोई वर्ड मेंशन नहीं किया हुआ है कि flagship university of the world. दूसरी बात, कई लोग यहाँ पे ऐसा प्रमोट करते हैं कि it's a world rank university, तो इसकी भी रियलिटी चेक करनी आवश्यक है। तो अगर वर्ल्ड रैंक की हम लोग बात करेंगे तो वन बाय वन जो जो यहाँ पे मीडियम अवेलेबल है वर्ल्ड रैंक की, उसको हम लोग चेक करेंगे। तो जिसके अंदर अगर यूनी रैंक की बात करूंगा मैं, यानी कि four I C U dot com जो वेबसाइट है जिसका लिंक नीचे हम आपको मेंशन कर रहे हैं, वहां पे University का जो वर्ल्ड रैंक है वो टू फाइव जीरो फोर है एंड उसका कंट्री रैंक जो है वो सिक्सटी थ्री है। उसके बाद अगर हम लोग क्यू एस स्टार रेटिंग की बात करेंगे तो क्यू एस स्टार रेटिंग के ऊपर University का कहीं पे भी कोई वजूद नहीं है आज की डेट में। उसके बाद अगर एजू रैंकिंग करके जो वेबसाइट है उसके ऊपर जाके चेक करेंगे तो वहां पे University का वर्ल्ड रैंक नाइनटीन एटी सिक्स है, यूरोपियन रैंक जो उसका है वो सिक्स सिक्स फाइव है और थर्टी थ्री जो है वो कंट्री रैंक है। उसके बाद जो कि सबसे ज्यादा रेप्यूटेड माना जाता है टाइम्स रैंकिंग, अगर टाइम्स रैंकिंग की बात करेंगे तो वहां पे भी University का कोई नामो निशान नहीं है आज की डेट में। और उससे भी एक स्टेप आगे बढ़ के अगर आप चेक करेंगे वेबोमेट्रिक्स के ऊपर, तो वेबोमेट्रिक्स के ऊपर University का जो रैंक है वो टू फाइव एट वन है और कंट्री रैंक जो है वो एटी फोर। बात की जाए तो करीबन फोर्टी प्लस कंट्री से थ्री फिफ्टी प्लस स्टूडेंट आज की डेट में वहां पे पढ़ाई कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के अंदर। लेकिन यहाँ पे इंडियन स्टूडेंट का रेशियो चेक किया जाए तो it's almost zero. यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे एफ एम जी परफॉर्मेंस के बारे में, तो जैसे कि हम जानते हैं यहाँ पे इंडियन स्टूडेंट है नहीं और अभी तक का जो करिकुलम चल रहा था वहाँ पे रशियन में चल रहा था। तो आप अगर नेट बोर्ड की वेबसाइट पे जाके चेक करेंगे और जो चारों रिजल्ट वहाँ पे मौजूद है दो हज़ार बारह से चौदह का, पंद्रह से अठारह का, दो हज़ार उन्नीस का या दो हज़ार बीस का, किसी भी रिजल्ट के लिस्ट के अंदर आपको इस University का नाम देखने को नहीं मिलेगा। और यही चीज प्रूव करती है कि आज तक यहाँ पे University को या फिर इंडियन स्टूडेंट को इस University का एक्सपीरियंस नहीं हुआ है। एंड अगर आप यहाँ पे University को सिलेक्ट करते हो तो डेफिनेटली आप फर्स्ट बैच रहोगे या तो फर्स्ट स्टूडेंट रहोगे ये University के लिए। यहाँ पे एक चीज मैं बोल सकता हूँ कि it's a experiment on you, maybe it's from consultant और may be from your self. अगर आप प्रॉपर रिसर्च करके सिलेक्ट नहीं करते University को और इसका क्या रिजल्ट आएगा वो हम सभी को छह साल के बाद पता चलेगा। काफी सारे स्टूडेंट आज की डेट में इसको सिलेक्ट कर भी चुके होंगे और मे बी काफी सारे इन फ्यूचर सिलेक्ट करेंगे भी। दूसरा, ये गेम आज का नहीं है, पहले से ये चला आ रहा है। हमने और भी दो वीडियो बनाए थे पास्ट में, जैसे कि बशकीर स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का लास्ट ईयर हमने एक वीडियो बनाया था और दूसरा एक अल्ताई स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का बनाया था। वहां पर हमने टोटली एविडेंस के साथ ये चीजें बताई हुई ऑलरेडी। तो it's a new name but the same game. दूसरा, तो यहाँ पे वाइस डायरेक्टर का जो पेज है वो हम आपके सामने हाईलाइट कर रहे हैं, जिसके ऊपर उनका contact detail as well as उसका मेल आईडी दिया हुआ है। अगर वहां पे वो लोग रिप्लाई नहीं करते हैं तो यहाँ पे हम लोग इंडियन एम्बेसी इन मॉस्को के जो मेल आईडी है वो आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसको आप सी सी में डाल के भी मेल कर सकते हैं। और उसके अलावा वहां पे भी रिवर्ट नहीं आता है तो higher education ministry in Russia के मेल आईडी हमने दिखाया हुआ है, उनको भी आप लूप में रख सकते हैं।
उसके बाद डेफिनेटली वो लोग आपको रिप्लाई करेंगे। और इवन यहाँ पे तो इंडियन एम्बेसी इन रशिया जो है उनका खास यहाँ पे रोल रहता है कि इस टाइप की जो University है उसको वो लोग फिल्टर करें ताकि बच्चे मिसगाइड ना हो इन फ्यूचर में। तो यहाँ पे मेरा गुजारिश रहेगा इंडियन एम्बेसी के पर्सन से कि respected sir, please do the needful for it because it will create a very big problem in the future for Indian student. अभी ऐसे बात जो हो गई है कि अगर आपने बाय प्रेशर या मिसगाइड होके आपने ये University में एडमिशन ले लिया है तो इसका Solution क्या है। सी सबसे पहला Solution तो हम जैसे बोलते हैं आप सबको कि मदद पोर्टल या मदद एप्लीकेशन अपने मोबाइल के अंदर खास से Install करें और उसके ऊपर आप रजिस्टर करके रख लें, क्योंकि फ्यूचर में आपको उसकी आवश्यकता पड़ने वाली। दूसरा, जिस भी कंसल्टेंट के थ्रू आप एडमिशन ले रहे हो उसके साथ बाकायदा legal agreement sign करें, जिस legal agreement के अंदर ये कंप्लीटली मेंशन होना जरूरी है कि university is a completely और फुल्ली इंग्लिश मीडियम यूनिवर्सिटी, क्योंकि इन फ्यूचर आपके पास कुछ रिटर्न एविडेंस रहेगा तो आप फाइट दे सकते हो, अदरवाइज आप कुछ भी ऑब्जेक्शन किसी के सामने नहीं ले सकते। दूसरा कि जाने से पहले ट्राई करें कि University को, एम्बेसी को या हायर एजुकेशन मिनिस्ट्री को मेल करें और पता करें कि University कैसा University है और लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या है। और ये चीज ये University के बारे में नहीं, हर एक University के लिए ये चीज लागू होती है। यहाँ पे किसी भी कंसल्टेंट किसी भी कंपनी से ट्रस्ट करने की आवश्यकता नहीं है, खुद से आपको रिसर्च करना पड़ेगा। मेल करने का कोई एक्सपेंस नहीं लगता है, आपको बकायदा मेल करना है। मेल ड्राफ्टिंग नहीं आता है तो आपके इंग्लिश टीचर का आप हेल्प ले वहां पे, लेकिन मेल करें जरूर से, ट्राई करें एक्सपीरियंस University सिलेक्ट करने के लिए। दूसरा, University का इंफ्रास्ट्रक्चर भी ध्यान में देना आवश्यक है आपको। आज की डेट में जैसे कि हम जानते हैं काफी सारे स्टूडेंट जो एफ एम जीज है वो स्ट्रगल कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने गलत University सिलेक्ट कर लिया था और उनके टाइम पे इंटरनेट का इतना इजी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं था कि वो लोग रिसर्च कर पाए। तो यहाँ पे स्टूडेंट से और पेरेंट्स से मेरी गुजारिश है कि खुद से रिसर्च करें और उसके बाद ही डिसीजन ले। यहाँ पे हम लोग जो भी University की इंफॉर्मेशन है with the reality with the evidence वो आपके सामने लाने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं और इससे अगर किसी को हर्ट हुआ है तो उसके लिए हम लोग क्षमा चाहते हैं। तो I think दोस्तों आपको आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना एवं अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। एवं मेरा फिर से निवेदन है आप सबसे कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब जरूर से कर ले। उसके अलावा कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो दिए गए नंबर के ऊपर आप कॉल करके बात कर सकते हैं। और कुछ भी क्वेश्चन है या कोई भी आपको प्रूफ चाहिए, कुछ भी चाहिए तो आप नीचे दिए गए मेल आईडी के ऊपर मेल भी कर सकते हैं। उसके अलावा हमारा चैट सेक्शन अवेलेबल है जहाँ पे जाके आप चैट करके भी हमारे एग्जीक्यूटिव के साथ बात कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। खुद से रिसर्च करें और सिलेक्शन करें। Take care.